जैहिंग आप देखना शुर्कते हैं ग्यानकोश भूक हमारी एक ऐसी कमजोरी है जिसको मिटाए बिना हम एक दिन भी नहीं रह सकते हैं खाना ही भूक को मिटाने का एक मात साधन है जब भी हमें भूक लगती है तो हम कुछ न कुछ खाते हैं लेकिन आज कल की दिन चर्या ऐसी हो गई है कि हम लोग हेल्दी फूट से जादा जंग फूट यानि बाहर का अनहल्दी खाना-खाना पसंद ही करते हैं लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि ऐसा खाना-खाने से हमारे शरीर को कितनी परेशानियों का सामना करना पड़ता है और कुपोशड के मामलों में आकड़े कुछ अच्छे नहीं है। आपको जानकर हैरानी होगी कि WHO की रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया भर में करीब साथ करोड मामलों के साथ दस में से एक वेक्ति दूशित खाने के कारण बीमार पड़ता है। दुनिया भर में हर देश छोटे से लेके बड़े, अमीर से लेके गरीब, खाज जनित बीमारियों से प्यूड़ित हैं। जबकि दूशित खाना खाने की वज़ा से दुनिया में प्रतेक वर्ष तकरीबन दो करोड लोगों की मौत हो जाती है। इसको गंबीता से देखते हुए, दिसंबर 2018 को United Nations General Assembly ने World Food Safety Day मनाने की घोशना की। 7 जुन 2019 को Food Safety Airways Business थीम के तहर पहला World Food Safety Day मनाया गया। और वर्ष 2020 की थीम है The Future of Food Safety। विश खाद सुरक्षा दिवस के माध्यम से WHO सारवाजनिक एजेंडे में खाद सुरक्षा की मुख्यधारा में आने के लिए अपने प्रयासों को करता रहता है। और विश उस तर पर खाद जनित बीमारियों के बोज को कम करने में एहम भूमिका निबाता है। खाद सुरक्षा संयुक्त रास्ट के लगातार विकास लक्षों को प्राप्ट करने के लिए महात्पूर है और सरकारों, उत्पादकों और उब्भोकताओं के बीच एक साजह जिम्मेदारी है। हमारे दोरा उब्भोक किये जाने वाले भोजन को सुरक्षित रखने के लिए खेट से लेकर खाने की टेबल तक हर किसी की भूमिका होती है क्योंकि दूशित खाना खाने से होने वली बीमारियां सौस्त के सासाथ रास्टी अर्थवे अस्थाओं, परेटन और व्यापार क को नुकसान पहुचा कर सामाजिक आर्थिक विकास को बाधित करती है क्राप्त आकडों के अंसार भारत में प्रतेक वर्ष सुरक्षित भंडारर के अभाव में गेहु सड़ने से करीब 450 करोड रुपय का नुकसान होता है इसी के साथ अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आई तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन पैस कीजिए